Call to beat the street. IPO review के आज एपिसोड में हम बात करने वाले हैं MRP Agro कंपनी के बारे में। जी हाँ, एक और नया आईपीओ आ चुका है और अब हम जानने वाले हैं कि इस आईपीओ की जो कंपनी की डिटेल्स है, साथ ही साथ कंपनी के Promoters, कंपनी की क्या प्राइस है और साथ ही साथ जानेंगे कंपनी का इन डेप्थ रिव्यू कि आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस तरीके के आईपीओज डिटेल्स और अगर आपको बताएँ रिलायंस रिटेल फ्यूचर की डील्स और इन तरीके की जो अपडेट्स होती है वो हमारे चैनल पर आपको सबसे पहले देखने को मिलेगी और इन डेप्थ मिलेगी कि किस तरीके से हुआ है। वो प्रोसेस जानना भी बहुत ज़रूरी हो जाता है जब आप किसी कंपनी का एनालिसिस करते हैं तो। तो इस तरीके की अपडेट्स जानने के लिए सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें ताकि आपको इस तरीके की और अपडेट्स मिल सके। सबसे पहले जानना चाहिए कि कंपनी का डिटेल्स क्या है, कंपनी क्या करती है। तो आईपीओ में इन्वेस्टमेंट करने से पहले कंपनी का बिजनेस मॉडल जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपको पता होगा कि कंपनी पैसा किस तरीके से कमाती है तो आपको आने वाले टाइम में जब आपको अगर आईपीओ लग जाता है तो आपको पता चलेगा कि आपको इसमें होल्ड करना चाहिए, इन्वेस्टमेंट रखना चाहिए या निकल जाना चाहिए। सबसे पहले बता दूँ कि ये एक ट्रेडिंग और इंपोर्ट एक्सपोर्ट फूड ग्रेन्स का इंपोर्ट एक्सपोर्ट, फ्लाई ऐश और कोल प्रोडक्ट्स, तो ये आप देख सकते हैं फार्मिंग से रिलेटेड प्रोडक्ट्स का ज़्यादा से ज़्यादा काम करती है। उनमें उन ट्रेडिंग भी आती है, साथ ही साथ इंपोर्ट और एक्सपोर्ट दोनों चीज़ें करती है ये कंपनी। तो एग्रो प्रोडक्ट्स आप बोल सकते हैं, मतलब फूड ग्रेन्स जिसमें पल्सेज एंड वीट और इस तरीके की चीज़ें आती है। वहीं फ्लाई ऐश जो खाद बनाने के लिए जो प्रोडक्ट काम में आते हैं और कोल प्रोडक्ट्स ये इंपोर्ट एक्सपोर्ट करती है। इनका मॉडल जो है वो बी टू बी है, मतलब एक बिजनेस से दूसरे बिजनेस, मतलब ये कंपनी है और ये वापस दूसरे बिजनेस को ही बेचती है, ना कि डायरेक्ट रिटेलर से इनका कोई कॉन्टैक्ट नहीं होता है। मतलब ये होलसेलर का काम कंपनी करती है और इनका डोमेस्टिक मार्केट में काफ़ी बड़ा ऑक्शंस और होलसेलर का मार्केट है। Mrp Agro की बात करें तो इनके पास लोकल मंडी का लाइसेंस है to purchase food grains from the local market of Tikamgarh, Madhya Pradesh में से ये माल उठाते हैं लोकल मंडी से। और इनके जो रजिस्टर्ड डीलर हैं वो माइंस जियोलॉजी के हैं, जो हैं झारखंड में, जहाँ से ये कोल खरीदते हैं। तो इनके पास दोनों ही चीज़ें लाइसेंसिंग वाली है, तो मंडी से ये मध्य प्रदेश की मंडी से माल खरीदते हैं और कोल खरीदते हैं ये झारखंड की गवर्नमेंट से, जो कि माइंस और जियोलॉजी वाली जो गवर्नमेंट है, department of mines and geology, वहाँ से ये कोल खरीदते हैं। <coughs> I am sorry. तो इनके दो चीज़ें हैं कि एक तो है इनका ट्रेडिंग ऑफ फूड ग्रेन्स और दूसरा है कोल प्रोडक्ट के, दोनों के इनके पास लाइसेंस है, तो इनका पूरा लिजिटेबल काम है। और इसके अलावा बात करें कंपनी की कि एक स्ट्रॉन्ग इनका जो नेटवर्क है वो एक स्ट्रॉन्ग ट्रेडिंग नेटवर्क है, चाहे वो आप बोले रूरल एरिया में चाहे अर्बन एरिया में। और इनकी जो प्रोडक्ट की क्वालिटी है वो काफ़ी काफ़ी बहुत अच्छी है, इन हाउस क्वालिटी और इंस्पेक्शन डिपार्टमेंट काफ़ी अच्छा है। सबसे पहले आ जाते हैं कंपनी की स्ट्रेंथ के ऊपर। तो कंपनी के जो क्वालिटी स्टैंडर्ड है वो काफ़ी हाई लेवल के हैं। जिस तरीके की इंडिया में अगर आप देखें तो फ़ूड ग्रेन्स की अलग अलग तरीके की क्वालिटी होती है, बट कंपनी का इंस्पेक्शन डिपार्टमेंट काफ़ी अच्छा काम करता है और उसके कारण कंपनी का जो कंप्लायंस है रिलेटेड टू क्वालिटी स्टैंडर्ड्स वो काफ़ी बढ़िया है। इसके अलावा कंपनी का जो डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है वो अनबीटेबल है और काफ़ी बेहतरीन तरीके से कंपनी का काम चलता है अंदर डिस्ट्रीब्यूशन में भी और मार्केटिंग में भी। इसके अलावा कंपनी के जो प्रमोटर है उनका काफ़ी बढ़िया एक्सपीरियंस है। इस तरीके की और दूसरी पीयर्स अगर आपको बताऊँ तो लिस्टेड है नहीं, तो हम कंपेरिजन किससे नहीं कर सकते, बट जो इन्होंने काम किया है वो काबिल तारीफ़ है, क्योंकि इस तरीके का काम और दूसरी कंपनीज ने नहीं किया है। वहीं इनका जो बिजनेस मॉडल है वो स्केलेबल है, क्योंकि हर जगह कोल और आप देख सकते हैं फूड ग्रेन्स की डिमांड तो होती ही है। और जिस तरीके से फार्मर प्रोटेस्ट चल रहा है, आने वाले समय में आपको देखने को मिल सकता है कि फूड ग्रेन्स का कितना बड़ा बिजनेस यहाँ पर आपको आने वाले समय में देखने को मिल सकता है। प्रमोटर की बात करें तो मनीष कुमार जैन, रक्षा जैन जो कि उनकी पत्नी है और उनका जो एचयूएफ है वो है। तो कंपनी के जो प्रमोटर हैं वो स्टार्टिंग से मनीष कुमार जैन ही रहे हैं और उन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया है। अब आ जाते हैं कंपनी के कुछ फाइनेंशियल्स में। तो कंपनी के फाइनेंशियल्स में हम तीन फाइनेंशियल्स देखने वाले हैं, thirty first March nineteen, thirty first March twenty और थर्टी सितंबर ट्वेंटी में। अगर टोटल असेट्स देखें तो बढ़ी है, पहले साल में कम हुई थी two sixty one crore, two twenty two crore sixty one lakh से टू करोड़ एटीन लाख की, और उसके बाद अभी फोर करोड़ थर्टी लाख की असेट्स हो चुकी है। वहीं अगर हम बात करते हैं रेवेन्यू की तो करीबन फिफ्टी परसेंट का, हंड्रेड परसेंट का उछाल देखने को मिला था twenty one, thirty first March nineteen से थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी को एटीन सेवेंटी थ्री करोड़ से बढ़कर थर्टी सिक्स, थर्टी फोर लैक्स हो चुकी थी। तो बट उतना ही हमारे प्रॉफिट में उछाल देखने को नहीं मिलता है, वहाँ पे प्रॉफिट में केवल ग्यारह लाख से करीबन अठारह लाख ही देखने को मिलता है। तो यहाँ पर साफ नज़र आता है कि कंपनी में कुछ फाइनेंशियल्स में अगर हम देखें तो जितनी ग्रोथ देखने को चाहिए थी, अगर हम देखें कि नंबर वाइज तो टोटल रेवेन्यू की जो ग्रोथ है वो हंड्रेड परसेंट है। वहीं अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो इतनी ग्रोथ वहाँ पर देखने को नहीं मिलती है। वहीं इस क्वार्टर अगर हम थर्टी सितंबर थर्टी सितंबर ट्वेंटी की बात करें तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स फोर्टीन लाख हो जाता है। तो ये एक कंसर्न का विषय है क्योंकि कंपनी का रेवेन्यू कम है इस पिछले साल के कंपैरिजन में, और वहीं कंपनी का जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो बढ़ा हुआ आ रहा है। तो ये एक कंसर्न का विषय बनता हुआ नजर आता है। जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो अगर आपको इन्वेस्टमेंट करने से पहले सोच लेनी चाहिए, क्योंकि फाइनेंशियली अगर कंपनी स्ट्रॉन्ग नहीं है तो आप कितना भी इन्वेस्टमेंट कर दें उसका कोई मतलब नहीं निकलेगा। वहीं अब बात करते हैं ऑब्जेक्ट ऑफ this issue, तो इनका जो तीन रीज़न है वो है कैपिटल रिक्वायरमेंट्स, जो इनकी वर्किंग कैपिटल की नीड्स थी उसे फुलफिल करने के लिए, बाकी अदर जनरल कॉर्पोरेट पर्पज़ और जो इनके दूसरे एक्सपेंडिचर हैं उनको मीट करने के लिए। तो ये कोई ज़्यादा बड़ा यहाँ पर सवाल समझ में नहीं आता है क्योंकि फाइनेंशियली कंपनी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लगती नहीं है। अब आ जाते हैं कंपनी की आईपीओ की डिटेल्स के बारे में। आठ फरवरी मतलब कि कल से आईपीओ स्टार्ट होने वाला है और क्लोज होगा टेंथ फरवरी को। बुक बिल्ड इशू है, eight lakh ten thousand equity shares का यहाँ पर इशू है, मतलब कि करीबन तीन करोड़ तीन point three point two four crore का यहाँ पर इशू निकल के आता है। फेस वैल्यू कंपनी की दस रुपये की है। वहीं अगर हम इक्विटी शेयर की इशू प्राइस बताएं तो चालीस रुपये की है और एक आदमी को करीबन तीन हज़ार शेयर्स यहाँ पर एक लोट साइज के लिए खरीदने होंगे, मतलब आपको करीबन एक लाख बीस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट करना होगा एक लोट खरीदने के लिए।
क्योंकि कंपनी एक एसएमई कंपनी मतलब कि स्मॉल मीडियम साइज़ कंपनी है तो कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपका ब्रोकर ऑथोराइज होना चाहिए जो एसएमई में आपको लिस्टिंग की फैसिलिटी देता हो। Zerodha, Upstox इस तरीके के डिस्काउंट ब्रोकर आपको ज़्यादातर इस तरह की फैसिलिटी नहीं देते हैं, तो आपको ये पहले चेक कर लेना चाहिए और अगर दे रहे हैं तो आपको उनसे कॉन्टैक्ट करके ही करना चाहिए, क्योंकि करीबन एक लाख बीस हज़ार रुपये यहाँ पर इन्वेस्टमेंट होगा। वहीं आपको बता दें कि एसएमई कंपनी ज़्यादा बड़ी नहीं होती, जैसे हमने इनका एसेट साइज़ देखा था तो एसेट साइज़ आप देख सकते हैं दो करोड़ से ज़्यादा का नहीं है और अभी बढ़कर चार करोड़ हो चुका है। वहीं रेवेन्यू की बात करें तो भी रेवेन्यू करीबन एटीन करोड़ से फिर थर्टी सिक्स करोड़ हुई थी और प्रॉफिट भी आप देख सकते हैं ग्यारह अठारह लाख इतना ही है। तो यहाँ इस तरीके से कंसर्न उठता है क्योंकि कंपनीज काफ़ी छोटी होती है और इनमें जो रेगुल रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं वो काफ़ी कम होते हैं। बीएसई का जो एसएमई इंडेक्स है वहाँ पर कंपनी लिस्ट होती है। बीएसई के मेन बोर्ड इंडेक्स पे कंपनीज लिस्ट नहीं होती क्योंकि कंपनीज काफ़ी छोटी हैं और इस तरीके की कंपनीज को लिस्टिंग एसएमई वाले जो बोर्ड होते हैं उस पर की जाती है। प्राइस बैंड अनाउंसमेंट हो चुकी है, तो MRP Agro का आठ फरवरी को मतलब कि कल ओपन होने वाला है। अब बात कर लेते कंपनी कुछ और फाइनेंशियल डिटेल्स में, मतलब अर्निंग पर शेयर्स पे। तो बात करें पिछले दो हज़ार उन्नीस बीस की तो two point six two rupees का अर्निंग पर शेयर था, वही बढ़कर दो हज़ार दो हज़ार अठारह उन्नीस में three point four two earning per share था, जो बढ़कर जो घटकर टू पॉइंट सिक्स टू हो चुका है ट्वेंटी नाइनटीन ट्वेंटी में। वहीं अगर हम बात करें बुक वैल्यू ऑफ शेयर्स की तो थर्टी सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी को एटीन पॉइंट थर्टी थ्री है। वहीं एनएवी अगर हम आईपीओ के बाद की निकालें तो ट्वेंटी फोर पॉइंट टू टू नज़र आती है। रिटर्न ऑन नेट असेट्स अगर हम बात करें कंपनी का सत्रह अठारह में टेन परसेंट का था, वहीं एटीन नाइनटीन में बढ़कर थर्टी टू परसेंट हो गया, जो कि काफ़ी सही है। बट वापस अगर हम नाइनटीन ट्वेंटी की बात करें तो काफ़ी फ्लक्चुएशन देखने को मिलता है और ग्यारह परसेंट के करीबन आ जाता है। और फिर वापस बात करते हैं रिटर्न ऑन नेटवर्थ, तो जितनी जिस तरीके से एसेट बढ़ी है साफ साफ नजर आता है कि यहाँ पर वो घटकर three point five eight percent ही रह चुका है। अपर प्राइस बैंड की बात करें ईपीएस की तो लास्ट ईपीएस में फिफ्टीन पॉइंट टू सिक्स सबसे अपर प्राइस बैंड है। और अगर बुक वैल्यू रेशियो की बात करें तो टू पॉइंट वन एट का यहाँ पर बुक वैल्यू साफ साफ नज़र आता है। अब आ जाते हैं कंपनी में आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए और हमारी क्या राय है। कंपनी का अगर हम देखें तो बिजनेस मॉडल काफ़ी सही है, B to B business model है, होलसेल कंपनी काम करती है और माइंस और जियोलॉजी में कंपनी का अच्छा बड़ा काम है। झारखंड और मध्य प्रदेश में कंपनी का बिजनेस का माल उठाती है। बट सबसे बड़ा जो कंसर्न है वो यहाँ पर साफ नज़र आता है कि जिस तरीके से गवर्नमेंट है वो इन चीज़ों को फॉर्मलाइज करने की तैयारी कर रही है और आने वाले समय में जिस तरीके से कंपनी का जो प्रमोशन Promoters प्रमोटर बेस है अगर वो उस तरीके से ही काम करता है तो ठीक है, बाकी आगे आने वाले समय में काफ़ी कंसर्न देखने को मिल सकते हैं। पहली बात ये। दूसरी बात जो इंपॉर्टेंट है वो कंपनी के फाइनेंशियल्स काफ़ी ख़राब, मुझे जो लगता है वो काफ़ी ख़राब है, क्योंकि जिस तरीके से रेवेन्यू में ग्रोथ देखने को मिली, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में उस तरीके की ग्रोथ है नहीं। और साथ ही साथ ऑब्जेक्ट्स में कुछ खुल के नहीं लिखा है, हर बार working capital purpose, general corporate purpose इस तरीके से लिखा है। और तीसरी और चौथी चौथी बात है कि कोल का जिस तरीके से काम करते हैं आने वाले टाइम में, क्योंकि कोल इंडस्ट्री का भी यहाँ पर काफ़ी बड़ा चल रहा है, क्योंकि हम हर जगह ग्रीन एनर्जी की बात कर रहे हैं, हर जगह हम क्लाइमेट चेंज की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर भी आने वाले टाइम में फ्यूचर अनसर्टेन सा लगता है। तो ये दो या चार, दो या तीन पॉइंट है जो आपको सोच लेने चाहिए। और S M E I P O हर कोई अप्लाई कर नहीं सकता है, बहुत सारे ब्रोकर्स इसे सपोर्ट नहीं करते हैं। तो आपको मैं बता दूं कि सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि इसमें इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होता है तो आपको इसे अवॉइड करना चाहिए। और साथ ही साथ अगर आपको मेन स्ट्रीम जो आईपीओ होते हैं उसी आईपीओ में लगाना चाहिए। ये एक एसएमई आईपीओ है जिसमें कंपनी के जो रिस्क होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं, वहीं सक्सेसफुल होने की चांसेस कम होते हैं क्योंकि कंपनीज काफ़ी छोटी होती है। और अगर बट वहीं उसी तरफ दूसरी साइड से बात करें तो कंपनी में ग्रोथ प्रोस्पेक्ट भी काफ़ी होते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको इन्वेस्टमेंट करने से पहले सोच लेनी चाहिए। बाकी MRP AGRO के लिए हमारा अवॉइड की राय है। और अगर आपको इसी तरह की वीडियोस पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ, ताकि आपको और दूसरों को भी इस तरीके की डिटेल्स मिल सकें। अगर आपको इस आईपीओ से रिलेटेड या और किसी आईपीओ से रिलेटेड कोई भी कंसर्न है तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, जिसमें हम आपको रिप्लाई देंगे। और साथ ही साथ इसके अलावा आपकी कोई और स्टॉक से रिलेटेड क्वेरीज हैं तो आप नीचे रिकमेंड कर सकते हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से आपको एनालिसिस और इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। आप हमारी दूसरी सीरीज जिसमें आप सबसे इंपॉर्टेंट हमारी जो वेब सीरीज अभी चल रही है Reliance retail versus Future deal की, जिसमें अमेजोन ने किस तरीके से रिलायंस रिटेल और फ्यूचर की डील को रोका है, उसमें हमने बताया है इन डेप्थ, तो आप उसे विजिट कर सकते हैं और देख सकते हैं, जिसमें हमने पूरे करीबन 16 टू 17 वीडियोस बनाए हैं और बताया कि किस तरीके से अभी केस का क्या स्टेटस है, डील का क्या स्टेटस है और आने वाले समय में क्या अमेजोन रिलायंस और फ्यूचर की रिटेल को डील को रोक सकता है या नहीं। तो वीडियो को इसी तरह देखते रहें और बाकी चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दें। Thank you.